मैं doctor Bhagwan Das Pathai, child specialist, vice president Pakistan Tehreek Insaf minority wing Sukkur Larkana region और चीफ पैट्रन खिदमत इंसानियत सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन सिंध। मैं अपने सुनने वाले को ये बात बताना पसंद करूँगा कि लाड़काना में जाली कागजात बहुत बनते हैं और उसकी अगर कोई कंप्लेंट होती है और अगर उसमें कोई बड़े लोग होते हैं तो कुछ भी नहीं होता। ये रिकॉर्ड है लाड़काना का। और उसमें आप कितनी भी कोशिश करें, चाहे दस साल गुज़र जाएं, लेकिन होता कुछ भी नहीं है। ऐसे ही मैं एक आपको हकीकत बताना पसंद करूँगा कि आज से दस साल पहले 26 अगस्त 2011 को district government Larkana, office of the district coordination officer Larkana की तरफ से एक लेटर निकलता है। उस लेटर में बताया जाता है कि हम लोगों ने जब सारी करस्पॉन्डेंस देखी तो उसमें पता लगता है कि एक 22 फरवरी 2000 को एक NOC निकला है, जो कि डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी लाड़काना की तरफ से निकला है for the petrol pump installation of the बाइको petrol pump. उसमें ये लिखा जाता है कि ये जो NOC जो आपने पेट्रोल पंप के लिए बनाई है, दरअसल ये NOC का जो नंबर लगाया है वो लाउड स्पीकर की NOC है। और फर्दर उसमें लिखा है कि जब हम फाइल और करस्पॉन्डेंस की देखा तो पता लगा कि ये NOC इस ऑफिस से ना निकली है और जो इस पे सिग्नेचर है वो भी ज़िला नाज़िम जो पहले वाला था उससे नहीं मिल सकती है, उससे कोई टेली नहीं करती है और वो Fictitious एंड फेक है। और डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन ऑफिसर जो कि उस वक्त आज से 10 साल पहले लाड़काना की डिस्ट्रिक्ट की अथॉरिटी थी, वो लेटर लिखती है और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर लाड़काना जो आजकल एसएसपी लाड़काना कहलवाती है, उसको रिक्वेस्ट करती है कि requested to register the criminal case against the persons who are involved in false fictitious NOC for installation of Bosigar Pakistan Limited petrol pump and also stop the construction of the petrol pump. ये डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी लिखती है, लेकिन एसएसपी लाड़काना उसको ओबलाइज नहीं कर रहा है, इसलिए कि उसमें बहुत बड़े लोगों के हाथ हैं। तो जिस कंट्री के अंदर डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी के लेटर को कोई भी ओबलाइज करने के लिए तैयार नहीं है, तो इस किस्म की जो करप्शन है तो उसमें ये ज़ाहिर होता है कि बड़े असर रसूख वाले लोगों को चाहे कितना भी बड़ा ऑफिसर लिखे कि ये एक फॉर्जरी है, ये एक Fictitious एंड फेक डॉक्यूमेंट निकला हुआ है, अथॉरिटी कहती है, फिर भी कोई उसके ऊपर एक्शन नहीं लिया जाता है। तो ये अपील है हमारी पाकिस्तान के अजीम लीडर इमरान खान साहब से कि जब तक कंट्री में इंसाफ नहीं होगा, ख़ास करके लाड़काना सिंध, और जब तक बड़े लोगों को पकड़ा नहीं जाएगा, ये कंट्री किस तरह तरक्की कर सकती है।